हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कॉम्प्लेक्स करेक्शन। कॉम्प्लेक्स करेक्शन क्या होता है ELLIOTT Wave Theory में, वो आज के वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे आप लोगों के सामने एक स्लाइड रखी है जो मैंने अपने ही कोर्स से चुराई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो पैटर्न्स जो है ELLIOTT Wave पैटर्न्स, उसको मैंने थ्री कैटेगरी में कैटेगराइज किया है, इंपल्सिव, डायगोनल और करेक्टिव पैटर्न, राइट। इंपल्सिव जो थ्री रूल्स फॉलो करते हैं हमारे three basic principle of Elliott wave, वो पैटर्न जो होती है वो इंपल्सिव पैटर्न, राइट। और डायगोनल जो है ये लीडिंग जो है फर्स्ट वेव में बनता है और एंडिंग जो है वो फिफ्थ वेव में बनता है, राइट। ये दोनों भी करेक्टिव पैटर्न नहीं है। डायगोनल पैटर्न है, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है लेकिन करेक्शन नहीं है। लेकिन जो करेक्टिव पैटर्न है, सबसे बड़ा पार्ट जो है पैटर्न में वो करेक्शन का है, राइट। करेक्टिंग करेक्शन की जो पैटर्न है वो सबसे ज्यादा होती है, सिंपल जिगजैग होती है, थ्री थ्री फाइव फ्लैट करेक्शन होती है, इरेगुलर करेक्शन, और फिर एक कॉम्प्लेक्स करेक्शन जिसमें भी दो कैटेगरी होती है, डबल जिगजैग करेक्शन और ट्रिपल जिगजैग करेक्शन, राइट, जिसको लोग डब्ल्यू एक्स वाई भी बोलते हैं, डब्ल्यू एक्स वाई जेड भी बोलते हैं, राइट। ये सब अलग-अलग नाम होते हैं, लेकिन बेसिकली जो है ये जो होती है वो कॉम्प्लेक्स पैटर्न होती है। कॉम्प्लेक्स मतलब पहचानने में कॉम्प्लेक्स होती है, और, और इन सब पैटर्न्स में जो है ये सभी करेक्शन करेक्टिंग पैटर्न जो है उनका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। मतलब ये जो कॉम्प्लेक्स करेक्शन है वो, अ, कॉम्बिनेशन ऑफ करेक्शंस इसको हम बोल सकते हैं, राइट। मतलब कॉम्प्लेक्स करेक्शन जब भी होता है तो उसको आइडेंटिफाई करना मुश्किल होता है। अब बात करते हैं ये करेक्शन होता किस तरह से है। फॉर एग्जांपल अगर हम, अ, इंडेक्स की बात करें, निफ्टी की बात करें, तो निफ्टी एक इंडेक्स है, राइट। निफ्टी इंडेक्स है जिसका मेन ट्रेंड हम मानते हैं अपसाइड डायरेक्शन में, क्योंकि इंडेक्स जो है वो जीरो नहीं हो सकता, राइट। हाँ, उसमें करेक्शन आ सकता है, major minor time wise correction आ सकता है, प्राइस वाइज करेक्शन आ सकता है, वो भी मेजर माइनर हो सकता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट उसका जो ट्रेंड है वो अपसाइड डायरेक्शन होता है। तो इसीलिए जो भी डाउन साइड का ट्रेंड रहता है उसको हम बोलते हैं करेक्शन। बाय डिफॉल्ट इंडेक्स में जो डाउन साइड का ट्रेंड रहता है उसको हम बोलते हैं करेक्शन, राइट। ये क्लियर है। और वो करेक्शन जो है वो टाइम वाइज बड़ा हो सकता है, या तो फिर प्राइस वाइज बड़ा हो सकता है, या फिर दोनों वाइज, टाइम वाइज और प्राइस वाइज दोनों वाइज बड़ा हो सकता है, राइट। तो इस तरह से अगर हम समझे तो उसमें भी जो कॉम्प्लेक्स करेक्शन है उसमें इंटरनल स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करना ज्यादा मुश्किल होता है। यहाँ पे मैं ज्यादा डीप में थियरी में नहीं जाऊंगा, मैं यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल चीजें समझाऊंगा, राइट। ये, ये जो है ये मंथली चार्ट है निफ्टी का, राइट। यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी मैं डिस्कशन ज्यादा नहीं करूंगा, इसके मंथली चार्ट में मैं बहुत ज्यादा टाइम ले सकता हूँ डिस्कशन के लिए, लेकिन अभी के लिए हमें ऐसा नहीं करना है। हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो है ये पूरा जो वेव थ्री यहाँ पे हम मान रहे हैं, उसका अगर यहाँ से भी अगर हम 23% निकाले तो 12,321 आ रहा है और 38% आ रहा है 10,397, राइट। मतलब ये अभी भी बहुत ऊपर चल रहा है निफ्टी। अगर हम इसका भी वेव 3 भी मान ले तो कुछ लोग इसको 1 2 3 4 और 5 यहाँ पे फिफ्थ पूरा मान रहे हैं, तो उसका तो जो रिट्रेसमेंट है वो यहाँ के बदले 0 से निकालना होगा, तो वो करेक्शन तो इससे भी बड़ा हो सकता है, राइट, जो अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, राइट। तो अभी के लिए हम ये रेंज मान के चलते हैं कि ये इमीडिएट सपोर्ट रेंज है, राइट। तो अभी भी बहुत दूर है इस निफ्टी, इसके ऊपर काफी ऊपर चल रहा है, राइट। तो अब हम क्या करते हैं, हम समझने की कोशिश करते हैं पास्ट एग्जांपल से। अगर ये हम एग्जांपल देखें तो ये निफ्टी का एक डेली चार्ट है। ये डेली चार्ट जो है ये 2015 मार्च से शुरू हुआ है और यहाँ पे ये करेक्शन पूरा हुआ है मार्च 2016, मतलब कि इसका टाइम ड्यूरेशन जो है वो 1 ईयर का है, राइट। एक साल लिया है इसने 9119 से लेके एट सॉरी 6825 तक का ये जो बड़ा करेक्शन रहा वो करेक्शन का टाइम ड्यूरेशन एक साल का रहा और प्राइस वाइज करेक्शन जो है ये 25% रहा है, राइट। तो ये जो साल था टू मार्च 2015 से लेके 2016, इसमें मैंने बहुत ही ज़्यादा सीखा था। मैं बात कर रहा हूँ ELLIOTT Wave Theory के बारे में, राइट। तो प्रैक्टिकली यहाँ पे मैं ज़्यादातर स्विंग ट्रेडिंग कर रहा था और मेरे बहुत सारे स्टॉप लॉसेस यहाँ पे हिट हुए थे, क्योंकि ये जो पैटर्न है ये सबसे पहले तो मैं ये सिंपल करेक्शन मान रहा था, उसके बाद जो है बाउंस एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं हम, राइट। फिर उसके बाद डिक्लाइन के बाद फिर से एक करेक्टिव पैटर्न, तो हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन फिर से थ्री वेव मूव के बाद एक इंपल्सिव पैटर्न। ओवरऑल अगर हम देखें तो ये करेक्शन जो है वो एक्सपांड होता जाता है, राइट। टाइम वाइज और प्राइस वाइज धीरे धीरे ये एक्सपांड होता जाता है। मतलब कि मैं बात कर रहा हूँ एक टाइप के कॉम्प्लेक्स करेक्शन की, जिसमें combination of different types of corrections जुड़ जाता है, राइट। सबका कॉम्बिनेशन होता है डिफरेंट टाइप्स के करेक्शन का। अब बात ये नहीं है कि ये कौन सा करेक्शन है, ये डबल जिगजैग है, ये ट्रिपल जिगजैग है, या तो फिर ये कोई और करेक्शन है जिसका हमारे पास कोई नाम ही नहीं है, राइट। मतलब इन शॉर्ट ये एक करेक्शन है, जैसा भी है करेक्शन है, राइट। और ये करेक्शन पूरा कब हुआ और यहाँ से प्राइस जो है वो कॉन्फिडेंटली ऊपर कब गया, तो ये जो करेक्शन है जो एक चैनल में चल रहा था वो उसकी अपर चैनल जो है उसको ब्रेक करने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट किया और उसके बाद हमें कॉन्फिडेंट मूव ऊपर की तरफ देखने को मिला और यहाँ पे जो है ये करेक्शन पूरा हुआ। इसके बीच अगर हम देखें तो यहाँ पे बहुत सारे गैप अप और गैप डाउन हमें देखने को मिल रहे हैं बीच बीच में, राइट। मतलब कि इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर जो है, इसकी इंटरनल पैटर्न जो है काफी आइडेंटिफाई करने में मुश्किल होती है और ये डेली चार्ट है तो ये उस टाइम पे बहुत ही मुश्किल था और ये ही होता है कॉम्प्लेक्स करेक्शन में।
आर एन इलियट कहते हैं कि हमें करेक्शन जो भी होते हैं उनको इग्नोर करना चाहिए। जब भी आपको लगे कि करेक्शन अब पूरा हो चुका है, तब जो है उसके अंदर, उसके बाद करेक्शन पूरा होने के बाद जो इंपल्सिव वेव होता है उसमें जो करेक्शन होते हैं वो इतने कॉम्प्लेक्स नहीं होते। इसमें भी टू और फोर करेक्शन आएंगे, लेकिन वो इस टाइप के कॉम्प्लेक्स नहीं होते। उसकी जो इंटरनल पैटर्न है वो उतनी कॉम्प्लेक्स नहीं होती, आइडेंटिफाई करने में सिंपल होते हैं, राइट। लेकिन करेक्शन में जो पैटर्न है, करेक्शन के अंदर जब भी करेक्शन चल रहा है उसके अंदर की जो पैटर्न है वो आइडेंटिफाई करने में हमेशा मुश्किल होती है, राइट। ये हो गई एक एग्जांपल। दूसरा मैं एक आपके साथ एग्जांपल शेयर करना चाहूंगा। ये है सितंबर टू दिसंबर 2016, ये करीबन टाइम ड्यूरेशन था थ्री मंथ का, और ये प्राइस वाइज जो है ट्वेल्व परसेंट का करेक्शन ये हमें देखने को मिला था। ये दो जो सबसे कॉम्प्लेक्स करेक्शन है जो मेरे ट्रेडिंग करियर में मुझे सबसे आ, मुश्किल हुई थी ट्रेडिंग में, और यहाँ पे जो है मैंने सबसे बड़ा लॉस किया था मेरे ट्रेडिंग करियर में। ये जो आप कैंडल देख रहे हैं पूरी, यहाँ पे ये गैप डाउन बड़ा ओपन हुआ था, उसके बाद डिक्लाइन के बाद ये पूरा रिकवर हो गया था, राइट। सेम डे रिकवरी भी हो गई थी। तो यहाँ तक अगर मैं देखूं तो इसको मैं एक ट्रिपल जिगजैग करेक्शन मान रहा था और वो यहाँ पे पूरा मान रहा था, और यहाँ से जो है मैं बाउंस एक्सपेक्ट कर रहा था, राइट। ये फर्स्ट एबीसी, ये सेकंड एबीसी, फिर यहाँ पे ये थर्ड एबीसी, फिर ये इरेगुलर फोर्थ एबीसी और ये फिफ्थ एबीसी। तो इस तरह से ये ट्रिपल जिगजैग करेक्शन में उस टाइम पे मान रहा था, और यहाँ से जो है मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यहाँ से मार्केट जो है वो ऊपर जा सकता है। तो ये जो दिन था पॉजिटिव दिन था, वो था एट्थ नवंबर 2016, रात, राइट नाइट, रात को आठ से नौ बजे, आठ के नौ बजे, मुझे एग्जैक्ट टाइम याद नहीं है, लेकिन आपको याद होगा डीमोनेटाइजेशन जो अनाउंसमेंट किया था नरेंद्र मोदी जी ने, राइट। और उसके दूसरे ही दिन बहुत बड़ा गैप डाउन ओपनिंग हुआ था, लेकिन सेम डे मार्केट रिकवर भी कर गया था, और उसके बाद gap up opening, next day gap up opening भी हुआ था, उसके बाद फिर से गैप डाउन ओपनिंग और शार्प फॉल। मतलब कि टॉपिक में समझाना ये चाह रहा हूं कि कॉम्प्लेक्स करेक्शन जो होता है उसमें पर्टिकुलर हमारे पास दो तीन नाम है, डबल जिगजैग है, ट्रिपल जिगजैग है, लेकिन एक्चुअली हम बात करें तो उस टाइम जिस टाइम पे आर एन इलियट ने ये थियरी इन्वेंट की थी उस टाइम पे अल्गो ट्रेडिंग नहीं था, राइट, रोबो ट्रेडिंग नहीं था। लेकिन आज की डेट में अगर हम बात करें तो कोई भी डायरेक्शन में अगर मार्केट मूव कर रहा है तो उस, उसमें अल्गो ट्रेडिंग भी पार्ट है उसमें, और उसमें रोबो ट्रेडिंग भी एक पार्ट है, राइट। तो हो सकता है कई जगह पे मार्केट जो है अनइवन मूवमेंट हमें दे दे, राइट, वन साइडेड का अनइवन मूवमेंट जो हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं वो भी हमें देखने को मिलता है इस टाइप के करेक्शन में। ओवरऑल तो ये क्या है, एक करेक्शन है, और वो कॉम्प्लेक्स करेक्शन है जिसमें combination of different types of correction आते हैं, राइट।
तो ये भी यही है, ये करेक्शन जो है हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पूरा हो चुका है और यहाँ से बाउंस है, लेकिन वो थोड़ा सा एक्सपेंड हो गया, राइट। और उसके बाद थ्री मंथ के बाद यहाँ पे जो है ये ट्रेंड लाइन के बाद ये जो है पूरा करेक्टिव जो चल रहा था, जब यहाँ पे इसने ब्रेक किया कंसोलिडेशन के बाद फिर से यहाँ पे अप मूव एक स्टार्ट हुआ। तो ओवरऑल यहाँ पे 8960 से लेके 7893 तक का ये करेक्शन रहा थ्री मंथ का, और प्राइस वाइज जो है 12% का ये करेक्शन हमें देखने को मिला। ये एक दूसरा एग्जाम्पल था। अब एक एग्जाम्पल की बात करें जो एग्जाम्पल लाइव चल रहा है, 15,431 से अब तक हम मान रहे थे कि ये फर्स्ट एबीसी, ये complex double zigzag correction X wave, फिर ये जो है थर्ड सेकंड एबीसी और यहाँ पे fourth ABC link wave, second link wave, right. और यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे फिफ्थ एबीसी, राइट। ये फिफ्थ एबीसी है। यहाँ पे भी कई लोग जो है बात कर रहे थे कि ये जो है बहुत ही ज्यादा प्रोजेक्ट किया है, वेव सी तो है ये इंपल्सिव होना चाहिए, लेकिन मैंने कई बार देखा है प्रैक्टिकल एग्जांपल में कि वेव सी जो है 400% से भी ज्यादा प्रोजेक्ट हुआ है, पॉसिबल है। तो हमें जो है स्टेप बाय स्टेप जाना होता है। अगर हम मान रहे हैं कि ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन है तो हमें यहाँ से जो है कॉन्सेंट्रेट करना है। अगर उसके बाद हमें यहाँ पे करेक्टिव लग रहा है तो उसके बाद हम फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप जाना है। कहने का मतलब ये है कि ये जो है कॉम्प्लेक्स करेक्शन है और ये और भी ज्यादा एक्सपांड हो सकता है, राइट। ये नीचे भी जा सकता है, इस लाइन को ब्रेक भी कर सकता है, जैसा हमने अगले एग्जांपल में देखा, कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये एक कॉम्प्लेक्स करेक्शन है। हमें क्लैरिटी कब आएगी कि ये करेक्शन पूरा हो चुका है? मोस्ट प्रोबेबली ये जो करेक्शन जो है साइडवेज चलता है, क्योंकि यहाँ पे जो है profit booking as well as accumulation चल रहा होता है, राइट। तो ये जो है बड़े प्लेयर्स जो है यहाँ पे एक्यूमुलेट कर रहे हैं या डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये हमें अभी नहीं पता चलेगा, आने वाले टाइम में हमें पता चल सकता है। लेकिन हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से जो है हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये जो ट्रेंड लाइन है ये जब तक अपर वेज लाइन जब तक ये ब्रेक नहीं कर जाता तब तक हमें थोड़ा सा कॉशियस और रहना है बाइंग में, राइट। क्योंकि तब तक हम मान सकते हैं कि ये करेक्शन जो है वो एक्सपांड हो सकता है। अभी के लिए अगर हम बात करें तो दो महीने के ऊपर हो चुका है यहाँ से जो करेक्शन स्टार्ट हुआ है, राइट। और ये और भी एक्सपांड हो सकता है, जैसा हमने दो एग्जांपल में देखा। ये जो एग्जांपल एक मैंने दिया था वो थ्री मंथ का था, राइट, कॉम्प्लेक्स करेक्शन। उससे पहले का जो मैंने दिया वो वन ईयर का था। तो ये एक्सपांड हो सकता है, हमें वेट करना है। अब ऐसे सिनारियो में हम कर क्या सकते हैं? मैंने पिछले एक्सपीरियंस से सीखा है कि मैं जब जब भी मुझे लगता है कि कोई भी टाइप का कॉम्प्लेक्स करेक्शन चल रहा है और वो भी बड़े टाइम फ्रेम में, तो मैं जो है सबसे पहले तो स्विंग ट्रेडिंग जो है वो बंद कर देता हूँ।
सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे पे कंसंट्रेट करना चाहिए और जो भी पैटर्न हमें फाइव मिनट चार्ट में या वन मिनट चार्ट में हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन मिनट चार्ट में जो भी पैटर्न हमें दिखाई दे रही है उस पैटर्न को ट्रेड करना चाहिए और वो ट्रेड जो है वो इंट्राडे में ही क्लोज कर देना चाहिए, राइट। क्योंकि कॉम्प्लेक्स करेक्शन में हमें gap up gap down openings देखने को मिलते हैं, राइट। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा सेफ ट्रेडिंग की तरफ चलना चाहिए, हो सके तो स्कैल्पिंग करना चाहिए। तो पिछले कुछ एक्सपीरियंस से मैं ये सीखा हूँ, राइट, जो मैंने अगले चार्ट में आपको दिखाया था, जो चार्ट था ये चार्ट, राइट, ये जो थ्री मंथ का करेक्शन था, ये जो है बहुत ही बड़ा गैप डाउन और उसके बाद सेम डे में रिकवरी भी हो गई थी। यहाँ पे मैंने करियर का सबसे बड़ा लॉस किया था, लेकिन उस टाइम पे मेरा जॉब चल रहा था पैरेलल 2016 में, तो उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आया था। लेकिन अभी मैं फुल टाइम ट्रेडर हूँ, राइट। तो मुझे इन सब चीज़ों के लिए तैयार रहना चाहिए और अपने हिसाब से स्ट्रेटजी को चेंज करना चाहिए। अभी जब हमें लग रहा है कि ये कॉम्प्लेक्स टाइप का करेक्शन चल रहा है और यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, तो हमें जो है ज़्यादातर जो है ओवरनाइट पोजीशन को हो सके उतना कम करना चाहिए। और अगर आप इंडेक्स में कंफर्टेबल ही नहीं है इंट्राडे में, तो आप स्टॉक स्पेसिफिक जो है ट्रेडिंग कर सकते हैं, राइट। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको समझाना के समझाना चाहता था कि कॉम्प्लेक्स करेक्शन क्या होता है और उसमें आपका प्लानिंग किस तरह से होना चाहिए और ये कितना एक्सपांड हो सकता है, कन्वर्ट भी हो सकता है, टाइम वाइज ज़्यादा ये और भी ज़्यादा एक्सपांड हो सकता है, राइट। होप मैं आपको वीडियो अच्छी तरह से समझा पाया हूं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।